ऋषिकेश, आप लगातार UP Bihar के आप दौरे पर रहे और टफ फाइट आपने भी, अगर UP में मैं कहूं तो कई सीटें ऐसी थी, पिछली बार से ज्यादा उन सीटों के नंबर्स थे जिसमें टफ फाइट थी, जहां पर samajwadi party ने जिस तरह से सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला अपनाया, वहीं Bihar में भी हमें उसी तरह की तस्वीर भी नजर आई। लेकिन Exit Poll के आंकड़े तो कुछ और ही यहां बयां कर रहे हैं, तो जमीनी हकीकत क्या नजर आई और इन जो Exit Poll के आंकड़े आए हैं, क्या आपका अनुमान उनको लेकर, क्या आकलन?
आ, जी देखिए, जो Exit Poll आए हैं उसको लेकर के अभी भी जो एक पक्ष है, एक बड़ा धड़ा है, जो सत्ता पक्ष है वो इसे बिल्कुल सही मान रहा है अनुमानित आंकड़ों
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
और आ, कल अब 24 घंटे का वक्त रहा है जब काउंटिंग शुरू होगी, आ, लेकिन उसके पहले इसी Exit Poll को लेकर के जो congress पार्टी ने सवाल उठाए थे और जयराम रमेश ने कहा कि 150 डीएम को देश के अलग-अलग जिलाधिकारी को फ़ोन किया गया गृह मंत्रालय की तरफ से, तो चुनाव आयोग आज से थोड़ी देर के बाद पीसी करेगा और जयराम रमेश से बाकायदा लिखित नोटिस देकर पूछा है कि आप 150 डीएम की लिस्ट दें जिसको लेकर आप आरोप लगा रहे हैं कि जिसे प्रभावित करने के लिए फ़ोन किया गया। तो Exit Poll के जैसे ही आंकड़े आए सरकार के पक्ष में 400 के आसपास, उसके बाद ये प्रक्रिया शुरू हो गई। दूसरी जो सबसे अहम सूचना या जानकारी है कि बावजूद इसके कि Exit Poll में बम्पर बढ़त दिखा रहा है, प्रचंड बहुमत nda सरकार को दिखा रही है, लेकिन बावजूद इसके जितने भी इंडिया गठबंधन के अलाइज दल हैं उनकी एक अलग कोर ग्रुप की बैठक के बाद इंटरनल पार्टी की बैठक हुई और तमाम अपने विधायकों को, सांसदों को, पूर्व सांसदों को, सभी को स्ट्रांग रूम की जिम्मेवारी दी गई है और कहा गया है कि जब तक सर्टिफिकेट न मिले नतीजे आने के बाद, तब तक उनके जो काउंटिंग स्थल पर कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो उसके चारों तरफ चाकबंदी, चौबंद व्यवस्था करें और वहाँ से बिल्कुल हिले नहीं, एक एक बारीक चीज़ पर नज़र रखें। और जो फॉर्म सत्रह सी जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर की तरफ से मिलाया जाता है और स्ट्रांग रूम की जो पर्चियाँ हैं उसको ज़रूर से ज़रूर देखें। तो ये विपक्षी दलों।